Had a profitable day and a beautiful day. तो हम आज बात करेंगे आज निफ्टी ने कहाँ कामकाज किया एंड निफ्टी कल कहाँ कामकाज कर सकती है। बट मैं उससे पहले बताना चाहूंगा, कल मैंने कुछ लेवल्स बताए थे निफ्टी से रिलेटेड एंड वो लेवल्स बिल्कुल परफेक्ट काम किए। और मैंने एक चीज और बताई थी आपको कि अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होती है तो मार्केट रिकवर हो जाएगी, बट मैं इसमें आपको कॉल या पुट लेने की सजेशन नहीं दूंगा, क्योंकि अगर आपको कैंडल्स को पढ़ना नहीं आता कि डॉजी का हाई ब्रेक करके मार्केट ऊपर जा रही है तो हम उसमें बैठेंगे, नहीं तो हम छोड़ देंगे निफ्टी को। तो इसलिए मैंने कोई लेबल्स नहीं दिए थे, बट मैंने बताया था कि मार्केट गैप डाउन होगी तो मार्केट रिकवर कर जाएगी एंड मार्केट did recover. उसके बाद मार्केट गिरी, बट कोई नहीं, अगर आपने ये वाला जो ऊपर वाला पैटर्न है उसको नहीं देखा होगा और आप उसमें पैसे नहीं कमाए होंगे, जो मैंने दूसरे लेवल्स दिए थे उसमें आपने जरूर पैसे कमाए होंगे अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा होगा। पर उन लेवल्स के पास जाने से पहले कुछ मैं उससे पहले बताना चाहूंगा। पहले मैं ये थोड़ा सा हटा लेता हूं कि कल है एक्सपायरी एंड एक्सपायरी प्ले बहुत ज्यादा ट्रिकी होता है एंड इसमें बहुत ज्यादा लोग पैसे लूज करते हैं टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि मूव्स बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होती है मार्केट, मूव्स कहीं भी ऊपर नीचे होते हैं। तो आपको अगर आपके रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट को ब्रेक कर रहे हैं जब ही आप निफ्टी में बैठना, नहीं तो कल निफ्टी से थोड़ा दूर रहना। ओके, तो अब हम जाते हैं 15 मिनट के चार्ट पे एंड कल हमने क्या लेवल्स डिस्कशन, डिस्कस किए थे उसके बारे में जानते हैं। एक मिनट, ये थोड़ा मैं बड़ा कर लेता हूं जिससे आपको दिखे कि हमने कल कहां क्या बातचीत की थी। सो, कल हमने क्या बताया था आपको कि मार्केट एक रेंज बाउंड था दो दिन से। सो, वो रेंज थी दिस, ये जो पिछले दिन के, कल से पिछले दिन मंडे का ये रेंज बाउंड थी एंड दूसरे दिन का ये था। यहां पे मैंने बताया था कि मार्केट ने गैप फिल किया है एंड मार्केट यहां से रिकवर किया था। Okay, hope you get it. अब यहां से मार्केट रिकवर किया, सी हैमर बना एंड हैमर का फॉलो थ्रू दिया। अगर कोई बैठा होगा तो अच्छा खासा पैसा कमाया होगा, बट कोई बात नहीं, अगर आपने ये फॉलो नहीं किया तो ये मैंने लेवल्स बताए थे आपको दो कि अगर मार्केट साइडवेज होकर इन लेवल्स को ब्रेक करती है तो हम 10 टू 15 पॉइंट का एसएल लेके 100 एंड 140 पॉइंट के लिए बैठेंगे मार्केट में। एंड मार्केट ने वही लेवल्स क्रॉस किए, नीचे पुट की पोजीशंस हमें अच्छी तरीके से बनाने के लिए दी और हमारे 100 टू 140 पॉइंट बिल्कुल परफेक्टली दिए। होप अगर आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको पैसा कमाने में बहुत इजी हुआ होगा।
अब हम कल के बारे में बात कर लेते हैं, कल निफ्टी कहाँ कामकाज कर सकता है। तो कल जैसे मैंने बताया एक्सपायरी है, तो हम ज़्यादा एक्सपायरी में अगर एक ट्रेड हमारी ख़राब जाती है तो हम एक्सपायरी से हट जाएंगे, उस डे से हट जाएंगे, कोई नहीं, एसएल लेके या प्रॉफिट लेके दोबारा हम कुछ नहीं करेंगे। तो जो पहला टारगेट रहेगा हमारा, अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है और ये जो लाइन है 16,895 इसको क्रॉस करके ऊपर जाती है मार्केट, ठीक है, तो आपको पहले देखना है कि 5 टू 15 मिनट की कैंडल पे फॉलो थ्रू दे रही है। जब आप एक कॉल की पोजीशन में बैठ सकते हो, एसएल 5 टू 15 पॉइंट का रहेगा और जो टारगेट रहेगा आज का डे हाई, जो पहला टारगेट रहेगा, तो आज का डे हाई हो गया। होप हमें कॉल की पोजीशंस आपको समझ में आ गई होगी। जो दूसरा होगा वो है आज का जो डे लो है, मार्केट ने आज का जो डे लो बनाया ना, पर ये वैलिड जब ही रहेगा जब मार्केट साइडवेज ओपन होती है एंड इस लेवल को क्रॉस करती है, तो हम पुट की पोजीशन लेंगे 10 टू 15 पॉइंट का एसएल के साथ और हमारा टारगेट रहेगा 16,700। So hope you get it. Anyways, कल के लिए बस यही टारगेट एंड यही लेवल आपको ध्यान रखने हैं। Hope you have a profitable day. See ya. And video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।